साथ इसी सोनूपुर उत्तर पंचायत में है एक दादाजी और हैं, ये काफ़ी गुस्सा में है यहाँ के प्रतिनिधि से। गरीब आदमी है, गुस्सा के भी क्या करेंगे, ज़्यादा बोलेंगे तो इनको सामाजिक रूप से परेशान किया जा सकता है। तंग भए सकै छथिन, लेकिन हिनका लागै छै कि कैमरा पर बोलबै तऽ कोइ अधिकारी आर सुनथिन तऽ हमरा लाभ मिल जैथिन, ई उम्मीदमे बोलि रहल छथिन। बाकी अन्दरमे डर छै कि मीडियामे बोलै छी कहीं हमरा बादमे तंग नहि करै कि तू किया बोलि देलहो। इनकर कहनाइ छै कि हिनका कुछो नहि मिललै। पीछे एगो मरैया अहाँ आर देख रहल छियै फूसके, उएहमे मवेशी रहै छै आ उएहमे ई दादाजी रहै छथिन, हिनकर परिवार भी रहै छै। पीछे देखियौ जेनाहिते ओ घरके स्थिति रहै, एगो चौकी लागल छै आ एगो जे छै से बिछौना छै। आ बिछौनोमे कोन चीज छै, उएह बोरा चट्टीके बिछौना छै, मवेशीके जे बिछायल जाइ छै ई अपना यूज करै छथिन। बहुत खराब स्थिति छै। ओन्ने देखियौ एगो दूगो बोरा छै। अहाँ समझ सकै छियै, सब लोग ग्रामीणे परिवेशसँ छियै कि कते गरीबीमे छथिन। ओन्ने टाटी फाटल छै, वर्षा पड़ैत होतै झाँट मारैत होतै, आगे से भी टाटी फाटल छै, हिनकर कपड़ा भी फाटल छै, मवेशी जे छै से मवेशी घरो फाटल छै। आब आबू बाहर, आब अहाँके बतबै छी अहाँ कोन कोन योजना मिलैके चाही रहै। सबसँ पहिले तऽ हिनका घर नहि छै तऽ हिनका प्रधानमंत्री आवास योजनाके लाभ मिलैके चाही रहै। मिलल प्रधानमंत्री आवास योजनाके लाभ?
जी ना,
नहीं मिललै। ओकर बाद हिनका जे छै से राशन, ई मवेशी छै, मवेशी लए मवेशी शेड पशु शेड बनै छै, नादी बनै छै, अहाँके मिलल लाभ?
जी ना,
नहि मिललै। ई किसान भी छथिन, पशुपालक छथिन, ओहो लाभ नहि मिललै। आदमी छथिन, हिनका घर मिलैके चाही, ओकरो नहि मिललै। देखियौ दुनू तरफ जे छै से भ्रष्टाचार छै। ई एहिमे लूट हम नहि कहि सकै छियै, लेकिन अगर सही आदमी तक नहि पहुँचलै तऽ इहो एगो लूट छै। ओ मवेशीके भी घर नहि मिललै, कहाँ गेलै भगवान जाने, आ ई गरीबो आदमीके लाभ नहि मिललै। कहलियै रे कभी केकरो जे हमरा मालिक घर चाही सरकार?
बहुत कहलियनि हिनका सबके, वार्ड कमिश्नरेके कहल जेतै आओर केकरा कहल जेतै।
अच्छा, की कहलक?
बस इएह मिलतै।
मिलते मिलते और मिलते मिलते का आश्वासन दैत दैत आज तक नहीं मिललै। बताइए सरकार लोग, जो लोग ब्लॉक में बैठते हैं, ऐसे गरीब आदमी को नहीं मिला लाभ, पाँच साल बीत गया, 2022 तक सबको पक्का घर बनवाइएगा मोदी जी। ऐसे ऐसे अधिकारी रहेंगे आवास सहायक जो घूस लेकर के दिलवाते हैं तो कैसे मिलेगा? आ ये गरीब के आंख में देख रहे हैं कितना दर्द है, ये बस रो नहीं रहे हैं उतना ही समझिए, काफ़ी दुखी हैं।
देखिए पाछे पानी देखिए, ये भी मेरा ही है रूम।
हाँ, अरे बाप रे, ये तो बहुत बड़ी समस्या है। इनका एक और मरैया है टूटा सा, देखिए कैसे रहते हैं ये लोग।
देखिए इनके घर में पानी लगा हुआ है। अब मेरे सामने में एगो मेंढक जो है सो घुसा है। अब मेंढक है तो इसमें सांप भी होगा और ये खपरा में भी सांप होगा और इसी में ही दादाजी रहते हैं। अब इसमें पानी लगा हुआ है तो भैंसी के साथ रहते हैं, लेकिन यहाँ के प्रतिनिधि को ये सब दिखाई देगा नहीं, काहे कि वो सब तो बेशरम है, वो सबको तो पैसा वाला दिखाई देगा, जहाँ से कमीशन मिलेगा उसको दिलवाएंगे, इनको कैसे दिलवाएंगे? खास करके हम प्रतिनिधि को नहीं, लेकिन हम जो आवास सहायक हैं, आप जो भी हैं इस पंचायत के आवास सहायक, आप आइए और इनका सर्वे करवा के इनको दिलवाइए। बहुत खराब बात है, ऐसे ऐसे गरीब को लाभ नहीं मिलेगा। बताइए, रो रहे हैं, शर्म करो रे, चुल्लू भर पानी में डूब मरो रे, क्या करेगा पैसा कमा के इतना रे, गरीब आदमी को लाभ नहीं दिलवाएगा रे। ऐसे ऐसे लोगों के लिए योजना है ना, कोई चीज़ मिला है इनको ना, ना इन मवेशी के लिए सेट बना, बताइए मनरेगा से बनता है, करोड़ों रुपया का लूट सब किया, आ इनको घर का घर नहीं मिला, इतना इतना कमीशन लेता है। अरे कमीशन लेकर के भी तो दिलवा देता है इसको, काहे नहीं दिलवाया? अरे शर्म करो, शर्म करो, आ थोड़ा शर्म है तो इनके पास आओ। अभी चुनाव आने वाला है, सब प्रतिनिधि इनके पास आएंगे वोट मांगने के लिए। वोट मांगने के लिए आएंगे तो क्या बोलिएगा? बेशरम होकर के तो वो वोट मांग लेंगे। उस समय भी तो आप यही बोलिएगा, सरकार ई कार्यकाल में नहीं भले, अहाँ बनै छियै या अगला कार्यकाल में हमरा जरूर करवा देबै, इएह ने कहबै हाँ, तो ये उम्मीद रखे हुए हैं, रखे रहेंगे, क्योंकि प्रतिनिधि से उम्मीद है।
जी।
ये लोग ब्लॉक अनुमंडल नहीं जा सकते हैं बड़े अधिकारी के पास बोलने के लिए, उतनी न क्षमता है न समझ है, और जाएंगे तो यहाँ पे प्रतिनिधि लोग तंग करेंगे, तो कौन सुनेगा इसका भाई? कोई नहीं सुनेगा। बिहार का सिस्टम ही ऐसा है, करप्ट है, चोर सिस्टम है, गरीब आदमी का कोई सुनने वाला नहीं है। गरीब आदमी ऐसे ही ऐसे ही त्रस्त और रोता हुआ है, गरीब आदमी को कोई देखने वाला नहीं है। ऐसे ही सरकार है, शर्म करो बिहार सरकार। दारू बेचने वाले सबको जो है सो पूरा जो है सो अमीर बनवा दिया, और मेहनत करने वाला गरीब लोग गरीब का गरीबे रह गया। बताइए ऐसे चलेगा बिहार सरकार? इसीलिए बिहार की ये स्थिति है, गरीब जो है सो गरीब होता जा रहा है, अमीर जो है सो अमीर होता जा रहा है। अभी हम सोनूपुर उत्तर पंचायत में है। एक चीज़ जो यहाँ पे दिख रही है कि पीसीसी सड़क का निर्माण किया हुआ है और अच्छी क्वालिटी में हमको लग रहा है, दूसरे पंचायत से अच्छा है। हम जहाँ से घुसे हैं यहाँ तक सड़क अच्छा बना हुआ है, ये चीज़ अच्छा है, तो ये चीज़ दिखाने लायक है, इसलिए बता रहे हैं कि रोड अच्छा बनवाए हैं, मुखिया जी बनवाए हों चाहे समिति जी बनवाए हों, रोड अच्छा बनवाए हुए हैं। इनका नाम है लक्ष्मण दास, इनसे पहले भी मिले थे। आ, इनका कपड़ा उपड़ा से आप समझ गए होंगे कि बहुत गरीब लोग हैं, और ये अभी ले जा रहे हैं कि जो हम हाँ कजली है, हम आएंगे संभल के, हमारा चिंता कर रहे हैं कि हम गिर नहीं जाएं। इनके घर में जा रहे हैं, ये हमको अपना घर दिखा रहे हैं। इनको लग रहा है कि ये न्यूज़ में जाने से हो सकता है कि इनको घर मिल जाए। आ देखिए घर की स्थिति, ये देखिए, और वो देखिए सामने में पन्नी लगा हुआ, चलो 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 चलो।
हाँ
और इनके घर में देखिए एक बीमार लोग हैं, काफ़ी बीमार लोग हैं, गरीब लोग हैं, पता नहीं कैसे इलाज करवाते होंगे कर्जा उर्जा ले करके। लेकिन ठीक है, इनका व्यक्तिगत चीज़ है, बीमार है, इसमें प्रतिनिधि नहीं कुछ कर सकते। लेकिन जो ये घर है ना सामने में, ये तो बनवा सकते थे। ऐसे गरीब लोगों के लिए यही तो योजना थी। ऐसे मरैया में ये लोग रहते हैं, बताइए कैसे रहेंगे? बारिश होता है तो ये पन्नी डाले हैं, क्या दिन ही पर पन्नी चलेगा बारिश से। इनको घर नहीं मिला, काफ़ी निराश है, आंख में देखिए आंसू है। मुखिया जी को बोले थे घर के लिए?
बोले थे।
क्या बोले?
वो बोले यो आएगा ये टाइम तो मिलेगा।
बोले कि ई टाइम आएगा, वो टाइम आएगा तो मिलेगा।
हाँ।
हाँ, एक्चुअली में होता क्या है कि घर ऐसे मिलता है कि समय समय पर आवास सहायक द्वारा मुखिया जी के नेतृत्व में एक सर्वे करवाया जाता है कि आपके पंचायत में कोई घर छूटा हुआ तो नहीं है। वो आते हैं और जियो टैगिंग करते हैं, फोटो खींचते हैं। पता नहीं इनके घर का रास्ता मुखिया जी कैसे भूल गए। आपके यहाँ फोटो खींचने नहीं कोई आया?
हाँ, फोटो खींचे लेलखिन, फोटो खिंचलखिन रहे।
अच्छा।
तीन सौ रुपैआ लेलखिन।
तीन सौ रुपया घूसो ले लेलखुन?
अरे बाप रे, तीन सौ रुपैआ लेलखिन।
के ले लेलको?
वह मुखिया आरके मने सामान सब रहे।
हाँ, मुखिया जी का आदमी तीन सौ रुपया ले लिए गरीब आदमी से। ये कहाँ रखिएगा तीन सौ रुपया बताइए? चप्पल नहीं है पैर में, चप्पल खरीद लेते हो तीन सौ रुपया से। आप लोग ले लिए, तीन सौ रुपया से अमीर हो जाइएगा। और घर का नाम भी आ जाता था, सोचते कि तीन सौ रुपया काम कर गया, लेकिन नामों नहीं लेते, वो पैसों बुड़ गए। बताइए बताइए, ये स्थिति है। कितना बड़ा परिवार है, आप देखिए उधर दूसरा परिवार है, इनका घर हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए छोटा छोटा बच्चा है, एक बच्चा हंस रहा है कैमरा देख करके, शर्मा रहा है। यही सब खूबी है कि अभी भी बच्चा यहाँ पे शर्माते हैं, बकटेट नहीं होते यहाँ के बच्चे, गरीब के बच्चे। काफ़ी छोटा सा मरैया, अंदर चलते, थोड़ा अंदर में दिखाइए तो आपके घर में क्या क्या है। आज लोग सब भी देखे हैं। आपका नाम क्या है?
लक्ष्मण।
लक्ष्मण जी के घर में क्या सब है। आज इतना क्या चीज़ है कि मुखिया जी इनको घर नहीं दिलवाए। सबसे पहले तो ई घर में आते हैं, देखिए कितना आलीशान बेड लगा हुआ है, एकदम दीवान पलंग है, अब बढ़िया सा एकदम गद्देदार जो है सो बिछावन लगा हुआ है, ऊपर में एकदम इंटीरियर किया हुआ छत है, और साथ में ल्यूमिनस का एक जो है सो लग्जरियस फैन लगा हुआ है। और इधर देखिए पूरा जो है सो हाईटेक वायरिंग किया हुआ है। अब भगवान जी हैं, भगवान जी के आशीर्वाद से ही तो ये लोग बचे हुए हैं। भगवान जी इसी तरह आशीर्वाद दिए रहिए, आप ही लोग के आशीर्वाद से ये लोग जिंदा है। प्रतिनिधि लोग तो चोर है, ये लोग का सब चीज़ लूट लिया। हाँ, इधर देखिए भगवान जी इधर भी हैं, लक्ष्मी गणेश हैं, इनको लक्ष्मी जी तो नहीं कृपा कर रही है, आशीर्वाद दे रही हैं कि किसी तरह से खा पी रही है। देखिए ये छोटी छोटी सी बच्ची है, ये कैमरा देख के हंस रही है, शर्मा रही है। इस रूम में लाइट भी नहीं लगा हुआ है। पता है क्यों लाइट नहीं लगा हुआ है? क्योंकि ये गरीब लोग हैं। इधर एगो लाइट आप देख रहे हैं लगा हुआ है, दूसरे घर में कुछ नहीं है। जब ये आते हैं तो हैया देखिए, हैया हैया ये टॉर्च लेके आते हैं और हम टॉर्चे से दिखाते हैं कि ये घर में क्या है। देखिए इस घर में भी एक बहुत बड़ा दीवान पलंग लगा हुआ है, जिसपे जिसपे देखिए बहुत बड़ा बड़ा सा मोटा मोटा गद्देदार बिछावन है, तकिया है। मुखिया जी इतना सारा चीज इनको दिए हैं। देखिए इधर देखिए, एगो बहुत बड़ा इनके घर में तिजोरी रखा हुआ है, जिसमें अरबों खरबों रुपया है, सोना चांदी है, गहने जेवरात है। मुखिया जी ये सब इन लोग को बहुत कृपा करके दिए हैं। इधर देखिए पूरा एकदम दीवार में जो है सो पेंट किया हुआ, लग्जरियस एशियन पेंट किया हुआ। और इधर देखिए एक बहुत बड़ा जो है सो इनके घर में गोदरेज भी है, कपड़ा का एक कपड़ा रखा हुआ है गोदरेज में, बढ़िया बढ़िया कोट पैंट रखा हुआ है। वाह मुखिया जी, इतना अच्छा काम किया, आपके लिए तो मतलब अवार्ड मिलना चाहिए आपको। आपको भी प्रधानमंत्री जी बुला करके अवार्ड दें कि गरीब के लिए आप कल्याण कर दिए। और देखिए कि कि गरीबों के कुटिया में हुनर पलती है। एक छोटी सी बच्ची का बनाया हुआ लगता है, गेट पे लगा हुआ है। इसके पास इतना पैसा नहीं है कि वॉलपेपर लगाएं, बढ़िया सा फ्लैक्स छपा के लगाएं, बढ़िया सा फोटो लगाएं, तो अपने हाथ से जो जैसा ही घर है, जैसा ही मरैया है, अपने घर से एक फ़ोटो बना करके चिपकाई है ताकि इसका घर भी सुंदर लगे। गरीब आदमी की आंखों में भी सपना होता है। छोटी सी बच्ची है, बताइए, ये भी देखती होगी किसी अमीर आदमी के घर में जा करके सजा हुआ देखती होगी, इसको भी सजाने का शौक चढ़ा होगा।